नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर civil services में। देखिए स्टडी फॉर civil services के साथ में तो ये वाला टेलीग्राम जरूर ज्वाइन करके रखिए। यूट्यूब चैनल में हमारे साथ है तो भी ये वाला टेलीग्राम ज्वाइन करना बहुत ज्यादा जरूरी है। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट, सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट पिक्स, सारा रिवीजन सब कुछ यहाँ पे बताया जाता है। देखिए ये हमारा एससीएस डेली क्विज चैनल है, इसमें डेली क्विज होती है बिल्कुल फ्री में, इसको जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। ये हमारा इंस्टाग्राम का पेज है, इसको जरूर फॉलो कर लीजिएगा। Study for civil dot services करके अगर आप इंस्टाग्राम में सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक दी हुई है। इसमें आप स्टोरी सेक्शन जरूर देखते रहा करिए, प्लस इसमें हाईलाइट्स आते रहते हैं और प्लस पोस्ट आती रहती है, इनको जरूर फॉलो करते रहिए।
नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है स्टडी फॉर civil services में और मैं एसके त्रिपाठी आज आप सभी के साथ जो हमारी daily current affairs news analysis की सीरीज है उसको यहाँ पर बाइलिंगुअल मैनर में कंटिन्यू करूंगा, कवर करूंगा। और ये जो आर्टिकल्स होते हैं आपके वो सारे लीडिंग न्यूज़पेपर्स से कलेक्ट किए जाते हैं और जो लीडिंग गवर्नमेंट की वेबसाइट्स हैं फिर आप लोगों को यहाँ पर उपलब्ध कराए जाते हैं, जो आप लोगों के लिए specially for civil services, UPSC और जो आपकी state pcs के एग्जामिनेशंस होती हैं उनके लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल साबित होगी ये सीरीज। तो आप लोग इसको लगातार देखें, सतत रूप से देखें, रिवीजन करते हुए देखें और इसका महत्तम लाभ भी अर्जित करें। साथ ही दोस्तों, अगर आपने इस वीडियो में 5000 लाइक्स का टारगेट कंप्लीट किया तो आप लोगों को इस वीडियो की जो पीडीएफ है वो फ्री ऑफ कॉस्ट हमारे इंस्टाग्राम पैज जो पेज है उस पर आपको उपलब्ध कराई जाएगी। तो आप लोग हमारा जो इंस्टाग्राम का पेज है उसको जरूर फॉलो कर लें, क्योंकि वहीं पर जो है आपको पीडीएफ की पिक्स वगैरह अवेलेबल कराई जाती हैं। तो आइए हम देखेंगे सबसे पहले कि कौन से टॉपिक्स को कवर करने जा रहे हैं हम लोग। तो सबसे पहले यहाँ पर नीति आयोग ने ऑर्गेनाइज किया है knowledge sharing workshop on natural farming, ये है। इसके बाद उज्ज्वला स्कीम के बारे में है और कुछ डेटा आया है वहां पर। और उसके बाद जॉब लॉसेस ड्यूरिंग 2020 लॉकडाउन के दौरान जो आपका नौकरी में जो लोगों की, कई लोगों की नौकरियां चली गई, जॉब चली गई, तो उसके बारे में है ये आर्टिकल। उसके बाद इंडिया ने ज्वाइन किया है जी ट्वेंटी का ट्रॉइका। जी ट्वेंटी वर्ल्ड में सबसे बड़ी जो इकोनॉमीज हैं उनका एक ग्रुप है जो लीडिंग आपका इकोनॉमिक एस्पेक्ट पे डिसीजंस वगैरह भी लेती है। इसके बाद abundance of lithium in stars, ये लिथियम जो आप देखते हैं कि बैटरी वगैरह में यूज होता है, इसका काफी सारा यूज है डिजिटल एरा में। तो यहाँ पर हम सबसे पहला जो आर्टिकल है वो देखने जा रहे हैं और जीएस पेपर 2 से लिंक्ड है आपका वो। आज भारतीय नौसेना दिवस है 4 दिसंबर 2021, इसको आप याद रख सकते हैं। कंटेक्सचुअल जहां पर भी पूछा जाता है क्वेश्चन वहां पर ये देखा जाता है state pcs वगैरह में। तो नीति आयोग ने ऑर्गेनाइज किया है आपका knowledge sharing workshop on natural farming. अब हमको यहां पर क्या जानने की जरूरत है कि नेचुरल फार्मिंग क्या है, किस तरीके से ये जैविक खेती से अलग है, है ना, बस इतना जानने की जरूरत है। यहां पर एक नेशनल वर्कशॉप ऑर्गेनाइज किया नीति आयोग ने थर्टीएथ ऑफ नवंबर को, और एक वेबसाइट वगैरह भी इन्होंने बनाई है जिसमें सारी की सारी जो जानकारी है नेचुरल फार्मिंग से रिलेटेड वो आपको वहां पर उपलब्ध कराई जाएगी, ठीक है। तो ये जो है इसमें इन्वॉल्व कौन थे, तो कृषि विज्ञान केंद्र वगैरह इसमें इन्वॉल्व थे। और किसकी चेयरमैनशिप में हुआ है, तो जो आपके वाइस चेयरमैन हैं डॉक्टर राजीव कुमार, उनके तत्वाधान में ये हुआ है, उनकी चेयरमैनशिप में। अब यहां पर की पॉइंट बताया जा रहा है कि यहां पर एक एक्सक्लूसिव जो है वेबसाइट को डेवलप किया है नीति आयोग ने, ठीक है, और उसको लॉन्च किया गया है डॉक्टर राजीव कुमार के द्वारा। अब इस वेबसाइट में क्या होगा, नॉर्मल सी चीज है, तो इसमें जो है आपका इंफॉर्मेशन होंगी रिगार्डिंग नेचुरल फार्मिंग, जो प्राकृतिक खेती उसके बारे में सारी जानकारी होगी। उसमें आपका कवरेज जो भी है, है ना, नेचुरल फार्मिंग का कहां कहां पर आपका प्रैक्टिस किया जा रहा है इंडिया में, वो भी बताया जाएगा। वेरियस जो स्कीम्स हैं उसके संदर्भ में वो भी वहां पर बताई जाएगी, और जो भी इनिशिएटिव्स हैं आपके सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट के, और जो सक्सेस स्टोरीज है फार्मर्स की, ठीक है, और रिलेवेंट जो पब्लिकेशंस की, वो सब वहां पर उपलब्ध कराया जाएगा उस वेबसाइट में। अब यहां पर इंडिया में कई सारे जो आपके मॉडल्स हैं वो वर्किंग है नेचुरल फार्मिंग से रिलेटेड, है ना, ऑल ओवर द वर्ल्ड, पूरे वर्ल्ड के संदर्भ में बता रहे हैं कि बहुत सारे जो मॉडल्स हैं आपके नेचुरल फार्मिंग के ऑलरेडी वर्किंग है। लेकिन भारत में जो सबसे ज्यादा पॉपुलर है वो आपने सुना होगा जेड बी एन एफ, जिसको जीरो बजट नेचुरल फार्मिंग बोलते हैं, ठीक है। और ये कॉम्प्रिहेंसिव नेचुरल और स्पिरिचुअल फार्मिंग सिस्टम है जो डेवलप किया गया था किसके द्वारा, पद्मश्री जो हमारे सुभाष पालेकर जी हैं, इनका नाम आप याद रख सकते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसके बाद जो नेचुरल फार्मिंग है उसके बारे में बताया जा रहा है, तो नेचुरल मतलब प्राकृतिक, मतलब रासायनिक जो भी खाद है, बीज है, उर्वरक है, कीटनाशक है, तो रासायनिक किसी भी तरीके के अवयव का यूज ना करना, उसको बोलते हैं हम नेचुरल फार्मिंग। और ट्रेडिशनल फार्मिंग मेथड है ये आपका। तो केमिकल फ्री एलाइज जो है आपका ट्रेडिशनल फार्मिंग मेथड, इसी को नेचुरल फार्मिंग बोलते हैं। अब इसको कंसीडर किया जाता है as agro ecology based diversified farming system which integrates crops, trees and livestock with functional biodiversity. बिल्कुल इजी चीज है, इसको समझिएगा। इसमें एग्रो इकोलॉजी जो है उसको यहां पर क्या बोलते हैं, जैसे हम बोलते हैं ना एग्रो क्लाइमेटिक जोन जब ज्योग्राफी में आप पढ़ते हैं, वैसे ये एग्रो इकोलॉजी बेस्ड डाइवर्सिफाइड मतलब विविधतापूर्ण फार्मिंग सिस्टम है जिसमें इंटीग्रेट किया जाता है, एकीकृत किया जाता है, क्रॉप्स भी होती है उसमें, ट्रीज भी होते हैं, पशुपालन भी होता है, किसके साथ, कार्यात्मक आपकी जो जैव विविधता है उसके साथ, ठीक है। नॉर्मल सी चीज है ये आपका। इसके बाद जो नेक्स्ट यहां पर पॉइंट बताया जा रहा है कि ये वही चीज है कि जो हमारे यहां परंपरागत कृषि विकास योजना है, एक सेंट्रली जो आपका स्पॉन्सर्ड स्कीम है, ठीक है ना।
तो सेंट्रली जो स्पॉन्सर्ड स्कीम है परंपरागत कृषि विकास योजना, उसी के अंतर्गत जब आप देखेंगे तो प्राकृतिक खेती को भारतीय प्राकृतिक जो कृषि पद्धति कार्यक्रम है उसके रूप में हमारे यहाँ प्रमोट भी किया जा रहा है और केंद्र प्रायोजित ये आपकी योजना है, ये याद रख सकते हैं आप, बिल्कुल सिंपल सा पॉइंट है। इसके बाद आप देखेंगे तो इसका एम क्या है, तो इसका एम है आपका प्रमोट करना ट्रेडिशनल इंडिजीनियस प्रैक्टिसेस को, जो रिड्यूस करेगा एक्सटर्नली जो भी परचेस किया जाता है इनपुट, जो आगत है, जो परचेस किया जाता है वो अगर आपका कम हो जाएगा तो सीधी बात है कि जो आपकी स्थानिक प्रणाली है, परंपरागत प्रणाली है, उसके द्वारा प्राकृतिक अवयवों का प्रयोग किया जाएगा तो बायोडाइवर्सिटी भी वहां पर क्या होगी, कंजर्व होगी और इनपुट भी हमारा बचेगा, तो लागत प्रभावी भी हो जाएगी वो आपकी। यहां पर लार्जली ये बेस्ड है जो आपका वो ऑन फार्म बायोमास रिसाइकलिंग पर बेस्ड है, with major stress on biomass, जैसे मल्चिंग होता है, यूज ऑफ ऑन फार्म जो आपका काउ डंग है, उनके यूरिन वगैरह है फार्मुलेशंस, उसका यूज करेंगे। पीरियोडिक सॉइल एरिएशन की बात है यहां पर, and exclusion of all synthetic chemical inputs. तो यहां पर सारे जो आपके सिंथेटिक केमिकल इनपुट्स हैं उनको एक्सक्लूड किया जाता है, उनका भी कोई प्रयोग नहीं किया जाता, उनका बहिष्करण शामिल है। शुरू में ही देख लिया हमने कि नेचुरल मतलब फार्मिंग का मतलब ये है कि किसी भी तरीके के केमिकल कंपोनेंट का हम यूज नहीं करेंगे। अब यहां पर एक रिपोर्ट है, एचएलपी की रिपोर्ट है, उसमें नेचुरल फार्मिंग के लिए ये बताया गया है कि ये रिड्यूस करता है डिपेंडेंसी ऑन परचेज इनपुट्स। जब हम परचेज ही नहीं करेंगे तो हमारी डिपेंडेंसी कम हो जाएगी, जो हेल्प करेगा किसको, जो स्मॉल और मार्जिनल फार्मर्स हैं, will help to ease small holder जो आपके फार्मर्स हैं फ्रॉम क्रेडिट्स बर्डन। तो सीधी बात है, अगर इनपुट कम हो जाएगा तो ऋण के बोझ से वो मुक्त हो पाएंगे। इसके बाद ये जो प्रोग्राम है आपका बीपीकेपी जो लिखा हुआ है, हैज बीन एडॉप्टेड इन, जो स्टेट्स के बारे में बता रहा है कि आंध्र प्रदेश है, कर्नाटक है, हिमाचल प्रदेश है, उत्तर प्रदेश है, गुजरात और केरला है। यहां पर कई सारी स्टडीज में यह भी बताया गया है, रिपोर्ट किया गया है कि इफेक्टिवनेस के बारे में, प्रभाविकता के बारे में, है ना, प्रभावोत्पादकता भी बोल सकते हैं नेचुरल फार्मिंग के संदर्भ में। तो जो बीपीकेपी है in terms of increase in production, इसमें प्रोडक्शन में इंक्रीमेंट देखा गया है, सस्टेनेबल तो ये होगी ही, इसमें वाटर भी जो है कंजर्व होता है, saving of water use, improvement होता है यहाँ पर सॉइल हेल्थ में और फार्म लैंड इकोसिस्टम में। तो मतलब यहाँ पर सारी जगह हम विन विन सिचुएशन को देख पा रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर कंपोनेंट बताए जा रहे हैं नेचुरल फार्मिंग के, आप इसको देख सकते हैं एक बार, ठीक है। और इसके बाद जो है नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ मूव भी करेंगे हम। यहाँ पर कुछ पॉइंट्स और बताए जा रहे हैं कि यहाँ पर जो है रोजगार बढ़ाने और जो ग्रामीण विकास की एक लागत प्रभावी कृषि पद्धति है उसके रूप में भी नेचुरल फार्मिंग को देखा जाता है। अब की डिफरेंस देखेंगे यहाँ पर हम नेचुरल फार्मिंग और ऑर्गेनिक फार्मिंग में। देखिए ऑर्गेनिक फार्मिंग को थोड़ा सा कॉस्टली माना जाता है with respect to natural farming, ठीक है। तो जैसे ऑर्गेनिक फार्मिंग है तो उसमें ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर यूज करेंगे मैन्योर्स को, जैसे कंपोस्ट है, वर्मी कंपोस्ट है, काउ डंग मैन्योर है, उसको यूज किया जाएगा उसमें, है, और उसको ऐड किया जाएगा farm land from external sources. तो इनका प्रयोग किया जाता है बाह्य स्रोतों के रूप में और फिर खेतों में उनको यूज किया जाता है। लेकिन नेचुरल फार्मिंग की बात करें तो ना तो यहाँ पर कोई केमिकल और ना ही ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर या कोई भी जो इनपुट है उसका यूज नहीं किया जाता है, ठीक है ना। सॉइल में उसको नहीं ऐड किया जाता, यूज नहीं किया जाता। इनफैक्ट अगर देखा जाए तो किसी भी तरीके का एक्सटर्नल फर्टिलाइजर जो है वो ऐड ही नहीं किया जाता है, है ना, और वो दिया ही नहीं जाता प्लांट्स को। तो सीधा सीधा डिफरेंस ये समझ में आ गया आपको। तो इनपुट वैसे भी कम हो गया, तो ये लागत प्रभावी हो गई। कौन? नेचुरल फार्मिंग। इसके बाद नेचुरल फार्मिंग की बात करें तो इसमें डिकम्पोजिशन देखा जाता है, डिकम्पोज करके जो मैटर यूज करेंगे, जैसे कोई भी ऑर्गेनिक मैटर है वहां पर, by microbes and earthworms, mainly यहां पर केचुए हो गए, है ना, और जो आपके माइक्रोब्स वगैरह हो गए, उनके द्वारा कार्बनिक पदार्थों का जो आपका अपघटन किया जाता है, ठीक है, उससे ही जो है वो जो आपका पूरा सरफेस है उसको वहां पर प्रोत्साहित किया जाता है। किस लिए? खेती करने के लिए, ठीक है। वही लिखा गया है कि earthworms is encouraged right on the soil surface itself which gradually adds nutrition in the soil over the period. बिल्कुल ठीक बात है। अब ऑर्गेनिक जो फार्मिंग है still requires basic agro practices, जैसे कि प्लोइंग है, टिल्टिंग है, मिक्सिंग ऑफ मैन्योर्स है, वीडिंग है, है ना, ये सब वहां पर परफॉर्म किया जाता है। नेचुरल फार्मिंग की बात करें तो यहाँ जो है किस, ये ऑर्गेनिक फार्मिंग की बात कर रहे हैं, यहाँ पर ये सब प्रोसेस है, हम डिफरेंस देख रहे हैं यहाँ पर। नेचुरल फार्मिंग में देखें तो ना तो वहां पर प्लोइंग किया जाएगा, ना टिल्टिंग है, ना कोई फर्टिलाइजर यूज करेंगे, ना कोई वीड यूज करेंगे वहां पर, है ना। Just the way it would be in natural ecosystem. सीधी बात है कि प्राकृतिक जो इकोसिस्टम है उसके हिसाब से हम नेचुरल फार्मिंग करते हैं, उसमें किसी भी तरीके का मानव जनित जो है वहां पर हस्तक्षेप मिनिमम रहता है। अब ऑर्गेनिक फार्मिंग की बात करें तो ये अभी भी एक्सपेंसिव है। क्यों? क्योंकि यहां पर रिक्वायरमेंट होती बल्क मैन्योर की, and it has an ecological impact. इसमें इकोलॉजिकल इंपैक्ट भी देखा जाता है on surrounding environments, whereas natural agriculture is an extremely low cost low cost farming method, completely moulding with local biodiversity. देखिए ये सब जो अब यहां पर आप देख रहे हैं ना, ये सिर्फ लिखने की कला है, पॉइंट बिल्कुल सेम है, ठीक है, कि नेचुरल जो भी फार्मिंग है उसमें हम किसी भी तरीके का एक्सटर्नल सोर्स का या केमिकल कंपोजिशन का यूज ही नहीं करते हैं। ऑर्गेनिक में जैसे बहुत सारे ऑर्गेनिक फार्मिंग में जैसे एक्सपेंसिव बल्क मैन्योर्स की आपको आवश्यकता होती है, उसकी भी आवश्यकता नेचुरल फार्मिंग में नहीं होती है। तो ये लागत प्रभावी भी होगी और ये नेचुरल लोकल बायोडाइवर्सिटी पे बेस्ड होती है, तो ये आपका सस्टेनेबल है, भी है और किसी भी तरीके का नेगेटिव इंपैक्ट जो है वो नेचर पे नहीं डालेगी, ठीक है। तो there are many working models जो है आपके नेचुरल फार्मिंग से रिलेटेड है पूरे वर्ल्ड में, लेकिन हमारे यहाँ जो है जीरो बजट नेचुरल फार्मिंग को यहाँ पर सबसे पॉपुलर मॉडल माना जाता है इंडिया में, ठीक है। और ये जो है डेवलप किया गया था, ये रेपिटेशन है पद्मश्री जो हमारे सुभाष पालेकर जी है उनके द्वारा। इसके बाद आगे की ओर चलेंगे और जो नेक्स्ट हमारा आर्टिकल है उज्ज्वला स्कीम से रिलेटेड, यहाँ पर कुछ डेटा आया है, ठीक है। ये डेटा है कि अभी आरटीआई में एक मतलब आरटीआई एक लगी थी, उसके दौरान ये पता चलता है कि ये मतलब यहाँ पर ये जानकारी पता चली कि 2019 का जो आम चुनाव था उसके ठीक पहले जो है ये डिस्ट्रीब्यूशन में इसके थ्रू जो है आपका उज्ज्वला स्कीम के थ्रू जो डिस्ट्रीब्यूशन होता है, गैस कनेक्शन, गैस वगैरह जो दिया जाता है, उसमें वहां पर तेजी देखी गई थी, नॉर्मल सी चीज है। अब यहां पर क्या देखने को मिला था ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, यहां पर डेटा बताया गया है कि यहां पर जो रिस्पॉन्स प्रोवाइड किया गया है by the ministry of petroleum and natural gas, तो आरटीआई के थ्रू, थ्रू जो देखा गया है, डिटेल्स जो देखी गई बेनिफिशियरीज से रिलेटेड उज्ज्वला स्कीम में, तो ये बोला जा रहा है कि यहां पर ये डेटा जो है लगातार जो है बढ़ता हुआ देखा गया है। कब? जो चुनाव का साल था। ये डेटा वगैरह याद नहीं कर रहे हैं हमको, ठीक है ना। अब यहां पर इसी तरीके से और स्टेट्स के बारे में लिखा है कि 16-17 में जो है जब लॉन्च किया गया उज्ज्वला को, तो टोटल जो एलपीजी सिलेंडर डिस्ट्रीब्यूट किया दिल्ली में वो केवल 463 था, ठीक है ना। फिर उसके बाद वो 18 हो गया 17-18 में, फिर ये आपका 73,251 हो गया 2018-19 में, फिर उसके बाद फिर गिरा है आपका 3110 हो गया नेक्स्ट ईयर में। उसके बाद तेलंगाना के लिए बताया जा रहा है, तो ये डेटा है यहां पर देखिए कि जो यहां पर जब कोई इलेक्शन वगैरह होते हैं तो वहां पर डेटा जो है इसमें तेजी देखी जाती है, ये बताया जा रहा है। तो ये डेटा जो है अलग-अलग स्टेट्स के बारे में जो आया ये हमारे लिए इतना इंपॉर्टेंट नहीं, हमारे लिए इंपॉर्टेंट ये है कि उज्ज्वला जो स्कीम है उसके बारे में हम क्या जानते हैं और वो क्या है, ठीक है ना, वो देखना है हमको। यहाँ स्टेट्स के बारे में ये सारा डेटा है, ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पर यह भी बताया जा रहा है जो, जो नंबर्स हैं कर्नाटका में, to hint at the BJP making all efforts to win people confidence with the Ujjwala, तो ये सारी सरकारें करती हैं, है ना। तो यहाँ पर ये सब फाइंडिंग्स है। अब उज्ज्वला स्कीम के बारे में जानना जरूरी है। ये एक तो क्या है, ये जो उज्ज्वला स्कीम है ये आपका एक तरीके से समझिए कि वेलफेयर स्कीम है, ठीक है। इस ये वुमेन एम्पावरमेंट से भी रिलेटेड है, इंक्लूजन से भी रिलेटेड है, हरित ईंधन भी हो गया आपका, है ना। एक तो हरित का मतलब ऐसा मत समझिएगा कि हरित की एलपीजी है, तो अब पहले जो है एलपीजी नहीं था, जिनके यहाँ जो कंडे वगैरह पे बेचारी महिलाएं जो खाना बनाती थी उससे बहुत सारे लंग्स के रेस्पिरेटरी सिस्टम में भी बहुत सारी डिसीज हो जाती थी, उस संदर्भ में समझिएगा। तो 2016 में ये लॉन्च की गई थी प्रधानमंत्री जी के द्वारा, नरेंद्र मोदी जो गवर्नमेंट है उनके द्वारा। और ऑथराइज्ड जो इसकी ऑयल मार्केटिंग कंपनीज है उसमें आईओसीएल है, बीपीसीएल है आपका, एचपीसीएल है, उसके इंप्लीमेंटेशन के लिए। अब ये जो स्कीम है आपकी उसके किस मिनिस्ट्री के अंतर्गत आएगी, तो पेट्रोलियम और नेचुरल गैस, और किस लिए ये एलपीजी कनेक्शन को प्रोवाइड करने के लिए किसको दिया जाता है, इसमें वुमेन्स को दिया जाता है फ्रॉम बीपीएल हाउस होल्ड्स। अब देखिए यहां पर वुमेन एम्पावरमेंट से सीधा सीधा ये आपका लिंक्ड हो गया। इसके बाद ये लॉन्च की गई थी फर्स्ट ऑफ मई 2016 को बलिया उत्तर प्रदेश से, state pcs के लिए इंपॉर्टेंट हो गया। इसका टारगेट क्या था, तो टारगेट था भैया कि 2020 तक 8 करोड़ जो है एलपीजी कनेक्शंस देने हैं, किसको, वंचित वर्ग को, डिप्राइव्ड हाउस होल्ड्स को, ठीक है ना, वंचित परिवार शब्द है यहां पर। और ये अचीव कर लिया गया। इसका जो आपका लक्ष्य था वो 2019 अगस्त में ही, है ना, मतलब सात मंथ पहले ही जो है डेडलाइन जो थी इसकी मार्च 2020, उसके पहले ही लक्ष्य की प्राप्ति कर ली गई थी। तो ये नॉर्मल सी चीज है। इसके बाद जो नेक्स्ट हमारा आर्टिकल है ये जॉब लॉसेस ड्यूरिंग 2020, ये थर्ड पेपर में भी आएगा और सेकंड पेपर में भी आएगा, ठीक है। तो हाल ही में जो आपका मिनिस्ट्री ऑफ लेबर और एम्प्लॉयमेंट है उसने रिसेंटली जो बताया है डेटा किसमें job loss during the 2020 lockdown for Covid pandemic, उसके संदर्भ में बताया है। की पॉइंट्स देखेंगे हम यहाँ पर, जो फाइंडिंग्स है वो पार्ट है आपका ए क्यू डबल ई एस, ये आप स्टडी देखते होंगे, यही आपका डेटा आता है। तो यहाँ पर नौ क्षेत्रों की बात की गई है। रिवैम्प्ड जो आपका क्वार्टरली एम्प्लॉयमेंट सर्वे है वो कंडक्ट किया गया फर्स्ट क्वार्टर में, अप्रैल से लेकर जून 2021 के बीच में, और इसमें जो कलेक्ट की गई इंफॉर्मेशन उसमें यह देखा जा रहा है कि कोविड नाइनटीन का इंपैक्ट कैसा पड़ा है, है ना, on the operational status and employment status of the establishment in the nine sector. Now sectors को इसमें कवर किया है। मैन्युफैक्चरिंग है आपका, कंस्ट्रक्शन है, ट्रेड है, ट्रांसपोर्ट है, एजुकेशन है, हेल्थ है, एकोमोडेशन है, रेस्टोरेंट है, आईटी है, बीपीओज है और फाइनेंशियल सर्विसेज है, ठीक है ना, ये देख लीजिएगा आप। अब यहां पर जो फाइंडिंग है वो क्या है, तो यहां पर बताया जा रहा है कि लास्ट ईयर जो आपका कोविड पैंडेमिक के कारण जो लॉकडाउन लगा उसमें जो है 7.5% जॉब लॉसेस देखा गया, ठीक है ना। किस किस सेक्टर में, मैन्युफैक्चरिंग में, कंस्ट्रक्शन में, एजुकेशन में, ट्रेड सेक्टर में, bearing the brunt more than white collared employment in IT, BPOs, financial service और health sectors, government data presented in parliament showed. तो ये जैसे आपके जो व्हाइट कॉलर मतलब सफेद पोस्ट जो रोजगार है उनको इसका अधिक खामियाजा भुगतना पड़ा था, ऐसा बोला जा रहा है संसद में जो प्रस्तुत सरकारी आंकड़े हैं। लेकिन आप देखेंगे तो अनऑर्गेनाइज सेक्टर में भी बहुत ज्यादा प्रॉब्लम हुई है ना, उनके पास किसी भी तरीके का सोशल सिक्योरिटी नहीं होता, तो सबसे ज्यादा इंपैक्ट उन पर पड़ा था उस समय के जब हम आर्टिकल्स देख रहे थे। अब यहां पर जो बताया जा रहा है कि नाइन जो की सेक्टर्स हैं उनको कवर किया गया है, ये जो आपका सर्वे है, और इसमें मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर जो है उसमें रिकॉर्ड जॉब लॉसेस देखा गया है ना, विनिर्माण क्षेत्र में लगभग बोल रहे हैं कि 14.2 lakhs between the pre lockdown जो आपका मार्च 25 2020 का डेटा है और पोस्ट लॉकडाउन आपका 1 जुलाई 2020 के पीरियड में, तो इतना ज्यादा नुकसान वहां पर देखा गया। तो यहां पर डेटा याद नहीं करना हमको, बस ये देखना है यहाँ पर, है ना। तो ये आपका अगर आप चाहे तो ये अपने पास रख भी सकते हैं नोट डाउन करके, लेकिन सारा डेटा हमको याद नहीं करना है, ठीक है। डेटा की आवश्यकता हमको सिर्फ मेंस में एनालिसिस के लिए होती है। यहां पर कंस्ट्रक्शन सेक्टर जो है इसमें भी रिकॉर्ड लॉस देखा गया, एक लाख के बराबर बता रहे हैं यहाँ पर। While trade and education sector में रजिस्टर्ड जॉब लॉसेस जो थी 1.8 लैक्स थी, 2.8 लैक्स जो है आपका रिस्पेक्टिवली बता रहे हैं, है ना, ट्रेड और एजुकेशन। तो ट्रेड में 1.8 है और 2.8 आपका एजुकेशन सेक्टर में। जॉब लॉसेस अभी फाइनेंशियल सर्विस सेक्टर में भी देखा गया, उसके साथ ही आपका रिकॉर्ड रिकॉर्डेड ही बता रहे हैं हर जगह की 0.4 लाख जो है और 1 लाख जो है आपका वो आईटी और बीपीओ सेक्टर में भी सेम पीरियड में लॉसेस यहां पर देखा गया है। अब नौ जो आपके प्रमुख क्षेत्र हैं जहां पर फीमेल वर्कर्स जो थी रजिस्टर्ड थी, उनकी जॉब लॉस के बारे में देखा जाए तो 7.44% यहां पर देखा गया। ये 9 जो की सेक्टर हैं जिनको कवर कर रहे हैं, और यहां पर जॉब लॉस फिगर जो है मेल वर्कर्स का बिटवीन द प्री लॉकडाउन और पोस्ट लॉकडाउन पीरियड, तो वो 7.48% था जो डेटा यहां पर शो कर रहा है। अब यहां पर जो अदर रिपोर्ट्स हैं इनसे रिलेटेड उनके बारे में भी बताया जा रहा है कि जो क्वार्टरली एम्प्लॉयमेंट सर्वे रिलीज किया गया सितंबर में, उसमें भी शो किया गया था एम्प्लॉयमेंट यही की जो आपके 9 सेक्टर्स हैं, उसमें बोला गया कि rising to 3.08 crore in April to June quarter this year from 2.37 crore in 2013-14। इसमें बेस ईयर जो है चूज किया गया था जो 6 आपके इकोनॉमिक सेंसस हैं उसके आधार पर। इसमें असेस किया गया इंपैक्ट को कोविड नाइनटीन जो पैंडेमिक है एम्प्लॉयमेंट में, ऑर्गेनाइज्ड जो आपके नॉन फार्म सेगमेंट है, मतलब संगठित क्षेत्र हो गए लेकिन वो फार्म से हटके हैं, नॉन फार्म है सेगमेंट, ठीक है ना। इस रिपोर्ट में यह भी बताया गया कि एम्प्लॉयमेंट जो है डिक्रीज हुआ है 27% जो एस्टैब्लिशमेंट्स में ड्यू टू द पैंडेमिक, मतलब 27% उसमें भी गिरावट देखी गई है। अब यहां पर यह भी बताया जा रहा है कि 81% जो वर्कर्स हैं वो रिसीव करते हैं full wages during the lockdown. ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम हुई, ये जो है कि वर्कर्स को पूरी पेमेंट देना भी जो आपके निकाय थे, जो आपके उद्योग है या कोई भी जो सेक्टर है, वहां पर ये मुश्किल हो गया था, क्योंकि अगर इनपुट ही नहीं होगा तो फिर आउटपुट कैसे निकलेगा। तो वहां पर जो रिसीव किया गया 81% लोगों ने तो फुल वेजेस को वहां पर गेन किया, प्राप्त किया है ना लॉकडाउन पीरियड में, लेकिन 16% जो है उन्होंने रिसीव किया reduced wages and only 3% were denied any wages it said. तो ये तो डेटा है आपका, फिर भी आप हम तो एनालिसिस इसी से करेंगे, ठीक है ना। अब यहां पर आप देख रहे हैं कि इन्फ्लेशन भी कितना बढ़ा हुआ है, सारी चीजें में महंगाई भी हो गई कोविड के दौरान, है ना, बहुत लोगों की जॉब भी चली गई, तो उतना ज्यादा इन्फ्लेशन से एडजस्ट होकर सैलरी में इंक्रीमेंट नहीं हुआ जितनी महंगाई आ गई है। आप लोग देख पा रहे होंगे। अर्लियर वर्जन जो था क्यूईएस का वो सस्पेंड कर दिया गया था 2018 में, citing a gap in numbers with the payroll data. There are two components under जो आपका एक्वीज है उसके अंदर क्यूईएस है और एरिया फ्रेम एस्टैब्लिशमेंट सर्वे भी है, जो कवर करता है अनऑर्गेनाइज सेगमेंट को। अनऑर्गेनाइज सेगमेंट का मतलब ये होता है कि जहां पर 10 से कम लोग जो है, श्रमिक जो है वहां पर काम करते हैं, उनको अनऑर्गेनाइज सेगमेंट बोला जाता है, ठीक है। अब इसके बाद जो नेक्स्ट हमारा आर्टिकल है, इसमें इंडिया ने ज्वाइन किया है जी ट्वेंटी ट्रॉइका, जीएस पेपर 2 और थर्ड दोनों में आएगा आपका ये, है ना, अर्थव्यवस्था से रिलेटेड है तो इन्होंने जी, जीएस पेपर 3 में रख दिया, लेकिन इंपॉर्टेंट ये आपका ऑर्गेनाइजेशन भी है इंटरनेशनल, तो ये जीएस पेपर 2 में भी पूछा जा सकता है। अब इंडिया ने अभी वेडनेसडे को ज्वाइन किया है जी ट्वेंटी ट्रॉइका। अब यहां पर की पॉइंट देख लेते हैं। यहां पर भी हमको ये जानना है कि जी ट्वेंटी जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट आपकी इकोनॉमिक डोमेन वाले आपकी एक क्या है प्लेटफॉर्म है, जिसमें विश्व की सभी जो है स्ट्रॉन्गेस्ट जो आपकी इकोनॉमीज हैं वो उसमें पार्टिसिपेट करती हैं। और 1996 में जब एशियन क्राइसिस होता है, है ना, एशियन टाइगर भी बोलते हैं, है ना, तो जो उभरती हुई अर्थव्यवस्थाएं थी, तो वहां पर जो आपका क्या होता है क्राइसिस होता है, तो उसके बाद ही आप देखेंगे तो 97 98 में जो है जी सेवन, जी ट्वेंटी।
तो अब जो है आज की डेट में जी ट्वेंटी जो है सबसे इंपॉर्टेंट इकोनॉमिक जो है आपका क्या है, प्लेटफॉर्म है, ठीक है। जो इकोनॉमिक जो डोमेन में इंपॉर्टेंट डिसीजंस होते हैं तो वे यही लेती है, ठीक है। तो यहाँ पर की पॉइंट्स बताया जा रहा है कि इस मूव के बाद इंडिया जो है has started the procedure for taking over the G twenty presidency जो है आपकी नेक्स्ट ईयर। तो अगले वर्ष जो है जी ट्वेंटी का अध्यक्ष पद संभालने की प्रक्रिया शुरू हो गई, नॉर्मल सा पॉइंट है। ट्रॉइका जो है रेफर करता है टॉप ग्रुपिंग को, किसके अंतर्गत, जी ट्वेंटी के अंतर्गत, जो कंसिस्ट करता है आपका current, previous and the incoming presidencies, है ना, जो इंडोनेशिया है, इटली और इंडिया, ठीक है। इसमें जो है भविष्य की जो अध्यक्षता करेंगे जो देश, वो इसमें सम्मिलित होते हैं, वर्तमान, पिछली और भविष्य की। तो इंडोनेशिया, इटली और भारत, ठीक है। अब इंडिया ने जो है एज्यूम किया है जी ट्वेंटी प्रेसिडेंसी को दिसंबर एक दो हज़ार बाईस, है ना, किससे, इंडोनेशिया से, and will convene the G twenty leader summit for the first time in India in 2023। ये इंपॉर्टेंट है prelims के लिए कि जी ट्वेंटी को हम पहली बार जो है यहाँ पर समिट को जो है इंडिया में आयोजित करने वाले हैं। The ministry of external affairs said in the statement. तो ये स्टेटमेंट आपका किसका है, हमारी जो मिनिस्ट्री है किससे रिलेटेड, एक्सटर्नल अफेयर्स से रिलेटेड। अब यहाँ इटली जो है उसने होस्ट किया जी ट्वेंटी को, समिट को अक्टूबर तीस इकतीस के बीच में, है ना, जिसको अटेंड किया था हमारे प्रधानमंत्री जी ने, where India had raised the issue of Afghanistan future following the take over by the Taliban. तो ये जो मैटर था उसको हाईलाइट किया गया था, क्योंकि अगर ये क्षेत्र अशांत रहता है तो आसपास में सारे क्षेत्र जो है वो अशांत रहेंगे, है ना, और तालिबान तो वैसे भी जो है वो नेगेटिव इंपैक्ट ही डालेगा हर चीज में। तो इंडोनेशिया जो है उसने टुक ओवर किया जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी एक बारह दो हजार इक्कीस को। In the coming months, Indonesia will hold rounds of discussion at various levels among the members of the G twenty before convening the G twenty leader summit scheduled for October. तो ये नॉर्मल सी चीज़ है कि यहाँ पर जो है विभिन्न स्तरों पर जो चर्चा का दौर आयोजित किया गया और इंडोनेशिया ने जो उसकी अध्यक्षता संभाली, है ना, तो ये सब जो है नॉर्मल सी चीज़ है, ये याद करने की चीज़ नहीं है। अगले साल के शिखर सम्मेलन का जो आयोजन है वो किस समग्र विषय पर किया जाएगा, तो वो जो है आपका लिखा गया है कि रिकवर टुगेदर रिकवर स्ट्रॉन्गर, है ना। इसके बाद जो ट्रॉइका का मेंबर इंडिया बनेगा तो India will work closely with Indonesia and Italy to ensure consistency and continuity of the G twenty agenda. तो जो इसका एजेंडा है उसमें कंसिस्टेंसी और कंटिन्यूटी किस तरीके से बनाया जाए उसको सुनिश्चित करने के लिए जो है भारत कार्यरत रहेगा इंडोनेशिया और इटली के साथ। अब यहां पर जी ट्वेंटी के बारे में बताया जा रहा है, जी एट, जी सेवन, है ना, तो ये आप देख जाइएगा, इंपॉर्टेंट है। ये जी ट्वेंटी जो है एक इनफॉर्मल ग्रुप है, 19 कंट्रीज है इसमें और प्लस वन है आपका यूरोपियन यूनियन जो रिप्रेजेंट करता है, है ना, ये रिप्रेजेंटेटिव है आईएमएफ का भी और वर्ल्ड बैंक का भी। जो फाइनेंस मिनिस्टर है और सेंट्रल बैंक गवर्नर्स हैं, है ना, उनकी मीटिंग है ये। ये स्टार्ट की गई थी, बिगन की गई थी 1999 में। जो सजेशन था आपका जी सेवन फाइनेंस मिनिस्टर्स का in response to the global finance crisis of 1997 to 1999।
अब इसकी सदस्यता में दुनिया की सबसे जो बड़ी या सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट या उन्नत जो आपकी उभरती हुई अर्थव्यवस्थाएँ हैं उनका मिश्रण है। अब ये इंपॉर्टेंट है, ये पॉइंट हमारे लिए कि इस ये जो है आपका रिप्रेजेंट करता है two third of the world population, आप समझिएगा, और 85% जो है ग्लोबल ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, मतलब जो टोटल ग्लोबल, ग्लोबल आपकी जीडीपी है उसके 85% को ये आपका रिप्रेजेंट करता है, और 80% आपका ग्लोबल इन्वेस्टमेंट और 75% ग्लोबल ट्रेड को ये आपके कवर करता है। तो ये इंपॉर्टेंट हो गया, किसी भी जो प्लेटफॉर्म है या कोई भी आपका ग्रुप है तो उसकी इंपॉर्टेंस बताने के लिए ये जो है सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट हो गया, तो ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। इसके सदस्य देशों में आप देखेंगे तो अर्जेंटीना है, ऑस्ट्रेलिया है, ब्राजील है, कनाडा है, फ्रांस है, चाइना है, इंडिया है, जर्मनी है, Indonesia, Italy, Japan, Republic of Korea, Mexico, Russia, Saudi Arabia, South Africa, Turkey, United Kingdom, United States और ईयू है। ये ग्रुप ऑफ 20 है आपका, और इनफॉर्मल जो गैदरिंग है इसकी, ये बहुत सारी वर्ल्ड की जो लार्जेस्ट इकोनॉमीज है उससे संदर्भित है, और ये प्रीमियर ग्लोबल फोरम भी है जिसमें डिस्कशन किया जाता है इकोनॉमिक इश्यूज को, मैंने पहले ही बताया। But it has faced divisions over trade and the response to climate change. जो व्यापार है और जलवायु परिवर्तन उसकी प्रतिक्रिया पर जो है इसमें लोगों के बीच में जो है मतभेद भी देखा जाता है, ठीक है ना। इसके बाद जो नेक्स्ट हमारा यहाँ पर आर्टिकल है, बिल्कुल सिंपल सा है, ये आप रिसोर्सेज में रख सकते हैं जीएस पेपर थर्ड में, abundance of lithium in stars. तो अभी, अ, साइंटिस्ट ने ये फाउंड किया है, ये फाइंडिंग देखी है उन्होंने, ये एक mystery behind the high abundance of lithium, a trace element on earth and a key component of rechargeable batteries in some evolved stars. तो भैया जो उन्होंने देखा कि धरती पर जो है, आ, जी, इसका यूज किया जाता है रिचार्जेबल बैटरी वगैरह में, मोबाइल में भी देखते होंगे आप लिथियम आयन वाली बैटरी। तो अभी इन्होंने ये बताया कि कुछ जो स्टार्स हैं उसमें लि-, लिथियम जो है वो प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, नॉर्मल सी बात है। अब ये जो है लिथियम की यूज क्या है, कहाँ पाया जाता है, ये जानना हमारे लिए आवश्यक हो जाता है। तो यहाँ पर मोर देन 4 डिकेड्स एस्ट्रोनॉमर्स जो है वो जानते हैं आपके, उन्होंने जो पता लगाया, known that a class of stars have an anomalous amount of lithium on their surface. Normal सी चीज है। रीजन और प्रोसेस जो है behind the high abundance of lithium in about 1% red giants, red giants has remained a puzzle since the models of how star evolve predict the lithium must have been destroyed in the hot plasma of the stars. ठीक है, तो अभी भी जो है ये जो आपका रेड जाइंट बोलते हैं इसको, है ना, ये सारी प्रोसेस होती है, आपने दे, देखा होगा नोवा, सुपरनोवा, रेड जाइंट, तो ये सब आप लोगों ने देखा होगा। तो उसी के अंतर्गत बता रहे कि अभी भी ये पहा-, पहेली बनी हुई है एक तरीके से कि किस तरीके से ये जो है आपका विकसित होता है और क्यों यहाँ पर जो है, अ, लिथियम जो है सितारों में पाया जाता है और क्यों जो है वो आपका नष्ट हो गया था। तो ये सब नॉर्मल सी चीज़ है, ये जानने की ये इतना इंपॉर्टेंट पार्ट नहीं है। अब यहाँ पर, अ, जो ऑस्ट्रेलिया के अंतर्गत एक सर्वे देखा गया है। Authors drew on a large survey of the composition of red giants undertaken in Australia at the Australian National University. वहां पर जो ऑब्जर्वेशन गैदर किया गया है by on the 3.9 M Anglo Australian telescope, उसके द्वारा at the Australian Astrophysical Observatory. ये जो सर्वे है वो गाला नाम दिया गया है उसको, after a common Australian bird, वहां की एक बर्ड है उसी के नाम पे। उसने प्रोवाइड किया है कलेक्शन ऑफ अबाउट जो आपका 500,000 स्टार्स है with well determined physical and chemical properties including lithium abundance. तो वहां पर जो है ये जो है फाइंडिंग देखी गई है कि लिथियम की प्रचुरता है वहां पर, ठीक है ना। तो ये नॉर्मल सी चीज है, है ना। अब किस यूनिवर्सिटी ने किया, कौन से प्रोफेसर ने किया, ये हमारे लिए इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। अब यहां पर देखेंगे हम लिथियम के बारे में, ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट है कि किस तरीके का ये आपका मेटल है, क्या है, क्या यूज होता है इसका। तो ये एक सॉफ्ट सिल्वरी व्हाइट मेटल है, है ना, that heads group 1 alkali metal groups के अंतर्गत आता है ये पीरियोडिक टेबल में, है ना, ठीक बात है। और ये आपका केमिकल एलिमेंट है, इसका सिंबल एल आई लिखा हुआ है। ये रिएक्ट करता है विगरसली विथ वाटर, इसलिए इसको स्टोर करने में प्रॉब्लम होती है। जल के साथ ये प्रबलता से अभिक्रिया करेगा तो इसको स्टोर करना एक अपने आप में समस्या है। It can not be kept under oil, oil के अंदर नहीं रख सकते as sodium can, because it is less dense and floats. तो ये डेंसिटी भी इसकी कम होती है और ये फ्लोट भी करता है, है ना। तो इसलिए जो है इसको जो है ऑयल के अंदर भी, ऑयल के साथ भी नहीं रखा जा सकता है। अंडर स्टैंडर्ड कंडीशन, अगर सामान्य कंडीशन की बात करें तो ये आपका लाइटेस्ट मेटल है, सबसे हल्का और लाइटेस्ट सॉलिड एलिमेंट भी है, ठीक है। विथ 8 मिलियन टन्स चिली जो है वर्ल्ड का लार्जेस्ट लिथियम रिजर्व वो अपने पास में रखता है। और इसके साथ ही ये जो है आपका this puts the South American country ahead of Australia, ठीक है। ऑस्ट्रेलिया की बात कर रहे हैं, फिर अर्जेंटीना की बात कर रहे हैं और फिर चाइना की बात कर रहे हैं। तो ये आपको टन वगैरह याद नहीं करना है। इंडिया में भी जो रिसर्चर्स हैं at the atomic mineral directorate जो है आपके इंडिया की जो एटॉमिक एनर्जी कमीशन उसके अंतर्गत का, कार्यरत है वो आपका, है ना। तो उसने एस्टिमेट किया है कि लिथियम का जो रिजर्व है 14,100 टन है स्मॉल पैचेस में जो लैंड सर्वे किया गया, कहां पे, जो सदर्न आपका कर्नाटका वाला पार्ट है वहां पर मांड्या डिस्ट्रिक्ट है, रिसेंटली वहां पर देखा गया है कि वहां पर जो है हमारे यहां उसके भंडार है। अब इसका यूज क्या है, तो सबसे ज्यादा तो जो यूज है मोबाइल में आप देखते हैं, मोबाइल फोन में रिचार्जेबल बैटरीज के रूप में, लैपटॉप में, डिजिटल कैमरा में, इलेक्ट्रिक व्हीकल में भी, है ना। लिथियम का जो यूज किया जाता है कुछ नॉन रिचार्जेबल बैटरीज में भी, for things like heart pacemaker को जो बनाया जाता है, टॉयज में, क्लॉक्स में। तो जो लिथियम मेटल है आपका, ये इसको थोड़ा सा ज्यादा स्ट्रॉन्ग करने के लिए, है ना, जो है इसको मिश्र धातु वगैरह मिलाई जाती है, तो एलॉयज बना के, तो किसके किसके साथ, एल्यूमिनियम और मैग्नीशियम के साथ इंप्रूव होता है उससे उसकी स्ट्रेंथ भी, और उसको हल्का भी बनाती है। एंड मैग्नीशियम जो लिथियम का एलॉय है उसको यूज किया जाता है आर्मर प्लेटिंग में, एल्यूमिनियम लिथियम एलॉयज में, है ना, जो यूज किया जाता है वो एयरक्राफ्ट में, बाइसिकल फ्रेम्स में और हाई स्पीड ट्रेन्स में। देखिए आर्मर प्लेटिंग के लिए जो यूज किया जाता है मैग्नीशियम और लिथियम का वहां पर एलॉय बनाया जाता है। एल्यूमिनियम लिथियम का जो आपका एलॉय होता है उसका यूज आपका विमान में किया जाता है, एयरक्राफ्ट में, बाइसिकल फ्रेम्स में और हाई स्पीड ट्रेन्स में। लिथियम ऑक्साइड का जो आपका यूज किया जाता है वो स्पेशल ग्लासेस और ग्लास सेरेमिक्स में। तो यूज वगैरह है ये आप देख जाइएगा, है ना। इसके बाद जो नेक्स्ट पॉइंट यहां पर दिया गया कि लिथियम जो क्लोराइड है वो one of the most hygroscopic material है, ठीक है, और उसका यूज किया जाता है एसी में, इंडस्ट्रियल ड्राइंग सिस्टम में, as is lithium bromide. Lithium जो स्टेराइड है उसका यूज किया जाता है सभी पर्पज में और हाई टेम्परेचर लुब्रिकेंट्स के लिए, ठीक है। और लिथियम जो कार्बोनेट है उसका यूज किया जाता है एज अ ड्रग्स ट्रीट करने के लिए, जो मैनिक आपका डिप्रेशन होता है, है ना, मानिक, इसमें मानियक, मानियक जो है आपका अटैक्स वगैरह भी आते हैं लोगों को, ठीक है ना। तो ये आपका मेंटल हेल्थ से रिलेटेड है, मैनिक डिप्रेशन है आपका। Although its action on the brain is still not fully understood, lithium hydride is used as a means of storing hydrogen for use as a fuel, ठीक है। तो हाइड्रोजन को जब ईंधन के रूप में उपयोग किया जाता है तो उसके भंडारण के लिए भी लिथियम हाइड्राइड का उपयोग किया जाता है। तो बहुत सारे ये यूजेस बता दिए गए हैं, आप लोग इनको नोट डाउन भी कर सकते हैं, है ना, बिल्कुल कंटेक्सुअल पार्ट है ये आपका। इसके बाद जो नेक्स्ट हमारा पेज है वो रिलेटेड है हमारा किससे, mcq से, और ट्विटर से रिलेटेड यहां पर स्टेटमेंट दिए गए हैं, बताना है कौन सा ट्रू है आपका। तो जो पहला है, पहला जो स्टेटमेंट है हमारा यहां पर कि ट्विटर जो है अमेरिकी माइक्रो ब्लॉगिंग और सोशल नेटवर्किंग सर्विस है, बिल्कुल ठीक है, on which users post and interact with messages known as tweets, बिल्कुल ठीक है पहला स्टेटमेंट। दूसरा जो है कि ट्विटर जो है मार्च 2006 में जैक डॉर्सी, नोया ग्लॉस और जो आपके बिज स्टोन है और इवान विलियम्स है, उन्होंने स्टार्ट किया था, उनके द्वारा बनाया गया था और उसी वर्ष जो है 2006 में लॉन्च किया गया जुलाई में, ठीक है ना। ये दूसरा स्टेटमेंट भी बिल्कुल ठीक है। तीसरा ये कि हेडक्वार्टर जो है ये बता रहे वॉशिंगटन डीसी में है, यही गलत है आपका। सैन फ्रांसिस्को कैलिफोर्निया में इसका हेडक्वार्टर है और बहुत सारे इसके जो है आपके, अ, कार्यालय भी है, मोर देन 25 पूरे, अ, वर्ल्ड में। तो तीसरा स्टेटमेंट बस गलत है आपका, ऊपर के दोनों स्टेटमेंट ठीक थे, इसका आंसर आपका ओनली 1 एंड 2 हो जाएगा। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, इसमें पूछा जा रहा है कि जो श्रेष्ठ है, श्रेष्ठ जो है आपका उससे रिलेटेड आपके स्टेटमेंट्स दिए गए हैं और बताना है कौन सा ट्रू है। तो पहला ये कि ये स्कीम है आपकी रेसिडेंशियल एजुकेशन से रिलेटेड स्टूडेंट्स के लिए in high school in targeted area will be launched by the government, पहला जो यहां पर स्टेटमेंट लिखा गया है, ठीक है, बिल्कुल ठीक है आपका। दूसरा जो है इसका जो उद्घाटन है 10 दिसंबर को डॉक्टर बी आर अंबेडकर के महापरिनिर्वाण दिवस पर किया गया था। तो दूसरा जो है आपका स्टेटमेंट गलत है क्योंकि ये 6 दिसंबर को किया गया था। उसके बाद तीसरा जो स्टेटमेंट है कि ये स्कीम जो है लॉन्च की गई है सोशियो इकोनॉमिक अपलिफ्टमेंट के लिए and overall development of एससी स्टूडेंट्स, है ना, वंचित वर्ग के स्टूडेंट्स के लिए, specially for scheduled caste students. तो दूसरा स्टेटमेंट गलत है, पहला और तीसरा आपका सही था, इसका जो आंसर हो जाएगा वो सी हो जाएगा। इसी के साथ आज के वीडियो को हम यहीं पर विराम देंगे, नेक्स्ट वीडियो में कंटिन्यू करेंगे, तब तक लगातार जबरदस्त तरीके से पढ़ते रहिए। Thank you so much, best of luck.